राजस्थान की जलवायु यूट्यूब पर Garud Prakashan यानी मेरे द्वारा राजस्थान के भूगोल का इतिहास कला संस्कृति की Test Series दी जा रही है, जिसमें इससे पहले मैं नदियों का भौतिक वर्गीकरण का, राजस्थान की स्थिति का तीन टेस्ट दिए हैं। आज राजस्थान की जलवायु का है। जलवायु में कोपेन का जलवायु वर्गीकरण होगा, उसमें टिवार्थी का होगा, थॉर्नवेट का होगा और सामान्य जलवायु वर्गीकरण होगा। हर एग्जाम में वहां से प्रश्न आते हैं। अगर आपने इसमें लगभग <clears throat> 26 क्वेश्चन होंगे, इन प्रश्नों को अगर आपने प्रश्न टोटल 50 के आसपास है, कितने हैं? 50 के प्रश्न के आसपास हैं इसमें, जो आपने अगर रट लिए तो आपके 2 से 4 नंबर पक्के हो जाएंगे। कम से कम 2 नंबर, अधिकतम 4 नंबर पक्के हो जाएंगे। ठीक है, चलो देखते हैं पहला प्रश्न। राजस्थान के किस जिले में उष्णकटिबंधीय अर्धशुष्क जलवायु पाई जाती है? किस जिले में उष्णकटिबंधीय अर्धशुष्क जलवायु पाई जाती है? समझ गए? तो कौन से जिले में पाई जाती है अर्धशुष्क जलवायु? अर्धशुष्क जलवायु पूछा है, यानी अर्धशुष्क का मतलब है अरावली के पश्चिम में होगा, अरावली के पश्चिम में होगी ये जलवायु। तो कौन सा जिले हैं अर्धशुष्क जलवायु? अजमेर में है क्या? नहीं है। बाड़मेर में नहीं है, शुष्क है। जयपुर में उपाद्र है, इसमें जालोर में है अर्धशुष्क जलवायु, जालोर में अर्धशुष्क जलवायु पाई जाती है। उत्तर जालोर होगा। दूसरा प्रश्न देखो, उपार्द्र और आर्द्र जलवायु को विभाजित करने वाली समवर्षा रेखा कितनी है? यानी उपार्द्र और आर्द्र जलवायु को, उपार्द्र यानी देखो शुष्क और अर्धशुष्क को विभाजित करने वाली 20 सेंटीमीटर, ठीक है। अर्धशुष्क इसको अर्धशुष्क और उपार्द्र को विभाजित करने वाली जलवायु समवर्षा रेखा है 40 सेंटीमीटर। और ये क्या पूछ रहा है? उपार्द्र और आर्द्र यानी 60 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा। पहला उत्तर होगा, पहला उत्तर होगा। अगर इसकी सही तरीके से व्याख्या देखनी है आपको तो यूट्यूब पर मेरा जो चैनल बना हुआ है उस चैनल पे जाओ, आपको आपको जलवायु का पूरा टॉपिक मिल जाएगा। जलवायु का लगभग एक घंटे का टॉपिक है, एक घंटे की क्लास है, वो पूरा मिल जाएगा, उसकी व्याख्या सहित वहां मिल जाएगा आपको, वहां पर देखें। और ऐसे ही और अधिक टेस्ट अगर ज्वाइन करना चाहते हो आप तो मेरा जो ऐप है उस ऐप पे जाओ और इस प्रकार के प्रश्न लगभग बारह हजार प्रश्न है, जिसमें आए हुए प्रश्न भी हैं, बनाए हुए प्रश्न है, टॉपिक वाइज है, मिक्स है, व्याख्या सहित है, कुछ बिना व्याख्या के हैं और कुछ अधिकांश व्याख्या व्याख्या सहित है। जो टॉपिक वाइज है वो सारे व्याख्या सहित है। तो साठ सेंटीमीटर समवर्षा रेखा होगी। राजस्थान के दक्षिण पूर्व में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? दक्षिण पूर्व का मतलब हो गया हाड़ौती वाले क्षेत्र में, और हाड़ौती वाले क्षेत्र में कैसी जलवायु है? अति आर्द्र जलवायु पाई जाती है। हाड़ौती में अति आर्द्र जलवायु पाई जाती है। अरावली के पश्चिमी ढाल में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? अरावली जो पर्वत है उसका पश्चिमी ढाल, पश्चिमी ढाल में अर्ध शुष्क जलवायु पाई जाती है। पश्चिमी ढाल में अर्ध शुष्क जलवायु पाई जाती है। राजस्थान में किस प्रकार, किस जलवायु प्रदेश में सवाना प्रकार की घास पाई जाती है? वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। ये प्रश्न जिस एग्जाम में आया उस एग्जाम में अधिकांश बच्चे हैं वो गलत करेंगे। किस प्रकार की में सवाना प्रकार की घास पाई जाती है? तो सवाना प्रकार की घास है वो अति आर्द्र जलवायु में पाई जाती है। राजस्थान में मानसूनी वर्षा सर्वाधिक किस महीने में होती है? यानी मानसून से होने वाली वर्षा, गर्मियों में होने वाली वर्षा है वो कौन से महीने में सर्वाधिक हो जाती है राजस्थान में? कौन से महीने में सर्वाधिक होती है? देखो, यद्यपि इसका कोई फिक्स नहीं है कि कौन से महीने में होती है, लेकिन अधिकांश है जुलाई और अगस्त में हो जाती है। जुलाई और अगस्त में ये वर्षा होती है। तो अब ऑप्शन इसमें दोनों दे रखे हैं, जुलाई भी दे रखा है और अगस्त भी दे रखा है। तो आपको क्या करना है, इसको राजस्थान का पूछा है तो अधिकांश वर्षाएं वो जुलाई में हो जाती हैं, अगस्त में भी होती हैं, लेकिन अधिकांश वर्षाएं वो जुलाई में हो जाती है। तो इसका उत्तर जुलाई आएगा। और राजस्थान का जो औसत वर्षा है वो सत्तावन पॉइंट पांच सेंटीमीटर है। कोपेन के अनुसार <coughs> बीकानेर के पश्चिम में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो इसमें से पहले तो ये छांटना है कि कोपेन का जलवायु वर्गीकरण इसमें से कौन सा है। देखो, ये कोपेन का वर्गीकरण है, ये कोपेन का वर्गीकरण है, ये कोपेन का वर्गीकरण नहीं है, और ये कोपेन का वर्गीकरण है। तो तीन तो कोपेन के वर्गीकरण ही है। इसमें से कौन सा है जो बीकानेर के पश्चिम में है? तो देखो, सी डब्ल्यू जी नहीं होगा, ये अरावली के पूरब में है, तो ये उत्तर गलत हो गया। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू और बी एस एच डब्ल्यू ये दो हो गए, तो इसका उत्तर होगा पहला। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू की जलवायु है वो बीकानेर के पश्चिम में पाई जाती है, जैसलमेर में पाई जाती है।
कोपेन के अनुसार राजस्थान के अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश यानी अरावली का जस्ट पश्चिम वाला भाग जो अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश है, वहां पर वहां का जो वर्गीकरण किया है कोपेन ने, उसके अनुसार B W B S H W प्रकार की पाई जाती है। यानी कोपेन ने जो वर्गीकरण किया है वो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू किया है। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू कहाँ जाएगा? जैसलमेर में जाएगा, अधिकांश भाग में बीकानेर में जाएगा, थोड़ा सा गंगानगर को टच करेगा। बी एस एस डब्ल्यू है ये चूरू जो ये गंगानगर हनुमानगढ़ का कुछ हिस्सा आएगा, चूरू झुंझुनू सीकर का हिस्सा आएगा बी एस एस डब्ल्यू में, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। अब सॉरी चूरू झुंझुनू सीकर आएगा, नागौर आएगा, पाली आएगा कुछ हिस्सा, जोधपुर का पश्चिम पूर्वी भाग आएगा। कोपेन के अनुसार राजस्थान के पश्चिमी सीमावर्ती शुष्क जलवायु प्रदेश में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? वो पहले ही बता चुका हूं, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू प्रकार की। फिर मैं बता रहा हूं इस प्रकार की इनकी व्याख्या सहित अगर पढ़ना है, इस क्लास को पढ़ना है, मैं जो जो क्लासें यूट्यूब पर अपलोड कर रहा हूं उनके साथ उनके टेस्ट भी दे रहा हूं। जैसे आपको वहां पर राजस्थान की जलवायु वर्गीकरण मिल जाएगा, सामान्य जलवायु वर्गीकरण कोपेन और टिवार्थी, इसकी एक क्लास है लगभग एक घंटे की, वो वहां पढ़ो फिर उसको टेस्ट दो, आपका जलवायु का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। इससे पहले न तो आपने ऐसा कभी पढ़ा होगा और न ही कोई पढ़ा सकता है ऐसा, जिस प्रकार से मैंने दोनों को तुलना करके किया है। <clears throat> कोपेन के अनुसार पूर्वी मैदान में जहां आर्द्र जलवायु पाई जाती है वहां किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? कोपेन के अनुसार पूर्वी मैदान में, कोपेन के अनुसार पूर्वी मैदान में सीडब्ल्यूजी प्रकार की जलवायु पाई जाती है कोपेन के अनुसार। टिवार्थी के अनुसार अगर इसी को कहें कि कोपेन के अनुसार तो सीडब्ल्यूजी है, तो टिवार्थी के अनुसार तो टिवार्थी के अनुसार सीएडब्ल्यू प्रकार की पाई जाती है। समझ गए? तो ये ध्यान रखना। कोपेन की एडब्ल्यू प्रकार की जलवायु किस जिले में पाई जिलों में पाई जाती है? तो कोपेन का जो एडब्ल्यू प्रकार का है ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, झालावाड़ में। यदि अगर थोड़ा सा और इसको फैलाव करें एडब्ल्यू तो थोड़ा सा कोटा आ जाएगा, बारां आ जाएगा, प्रतापगढ़ आ जाएगा, चित्तौड़ का कुछ हिस्सा आ जाएगा, डूंगरपुर आ जाएगा, बांसवाड़ा आ जाएगा, थोड़ा सिरोही आ जाएगा। लेकिन जब भी पूछा है ए पर, ए डब्ल्यू प्रकार की तो उसके उत्तर में डूंगरपुर, बांसवाड़ा जरूर थे। टिवार्थी के अनुसार जैसलमेर में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? टिवार्थी के अनुसार फिर बता रहा हूं मैं, वहां जाकर आप मेरा वीडियो देखो, यूट्यूब वाला वीडियो देखो, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। यहां जैसे मैं यहां बता रहा हूं कि टिवार्थी के अनुसार देखो, कोपेन कोपेन जिसको बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू कहता है, टिवार्थी उसको बी डब्ल्यू एच कहता है। कोपेन जिसको बी एस एस डब्ल्यू कहता है, टिवार्थी टिवार्थी उसको बी एस एच कहता है।
तो अब देखो टिवार्थी के अनुसार, कोपेन के अनुसार है जैसलमेर में ये जलवायु पाई जाती है बी डब्ल्यू एच। तो कोपेन टिवार्थी के अनुसार क्या होगी? बी डब्ल्यू एच होगी। तो ये पहला उत्तर सही हो गया उसका। कौन सा हो गया सही उत्तर? पहला उत्तर सही हो गया। टिवार्थी के अनुसार अरावली और अर्धशुष्क जलवायु प्रदेश में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? यानी अरावली में और अर्धशुष्क जलवायु में एक ही प्रकार की जलवायु पाई जाती है टिवार्थी का। जो टिवार्थी का ये जो वर्गीकरण है B S H, B S H, ये सबसे बड़ा वर्गीकरण है। यानी ये गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, बीकानेर का पूर्वी भाग, नागौर, पाली, जोधपुर, जालोर, बाड़मेर, सिरोही, पीछे नीचे जाएंगे तो उदयपुर का कुछ भाग, राजसमंद, अजमेर, जयपुर, इधर जाएंगे थोड़ा अलवर का भाग, फिर आधा टोंक आ जाएगा, आधा भीलवाड़ा आ जाएगा। ये सारा का सारा बी एस एच में आता है। फिर बता रहा हूं मैं, इस प्रकार की व्याख्या के सहित और, और डिटेल में पढ़ना है तो आप अपने मेरे जो Garud Prakashan का चैनल है वहां जाओ, जहां पर सॉरी चैनल तो मैं चैनल तो आप जब टेस्ट देख रहे हो उसी चैनल में जाना, प्लेलिस्ट में जाना, प्लेलिस्ट में आपको ये पूरा डिटेल मिल जाएगा। तापमान और वर्षा के आधार पर राजस्थान की जलवायु का वर्गीकरण किसके द्वारा किया गया? अब देखो राजस्थान में जो वर्गीकरण किया, यद्यपि देखो ये जो विद्वान हैं, टिवार्थी हैं या कोपेन हैं या थॉनवेट हैं, ये राजस्थान कभी नहीं आए थे, ये राजस्थान कभी नहीं आए थे। इन्होंने दुनिया का जलवायु वर्गीकरण किया और उन्होंने जो जो विशेषताएं जिस जिस जलवायु प्रदेश की बताई है वो विशे, उन विशेषताओं पर उनके जो कोड फिक्स हो रहे हैं राजस्थान में, जैसे गर्मियों में ज्यादा गर्मियों में वर्षा होती है, सर्दियां शुष्क रहती हैं, गर्मी ज्यादा पड़ती है, सर्दी भी ज्यादा पड़ती है, वनस्पति कम है, तापमान अधिक रहता है। तो ये सारी की सारी जलवायु विशेषता किसकी है? बी डब्ल्यू एस डब्ल्यू की है। और किसकी है? बी एस एच की है। तो ये भारत राजस्थान नहीं आए ना कभी भारत आए, उन्होंने दुनिया का किया। तो उन्होंने भारतीय वैज्ञानिकों ने या भारतीय जो भूगोलवेत्ताओं ने उनको बीकानेर राजस्थान में या इंडिया में सेट किया है उसको, ठीक है। तो अब देखो तापमान और वर्षा के आधार पर, तो तापमान और वर्षा के आधार पर जो वर्गीकरण करने वाला व्यक्ति है, कोपेन ने केवल वनस्पति के आधार पर किया। फिर मैं बता रहा हूं, आप उस मेरी वीडियो देखें यूट्यूब पर जाकर के, वो मेरी जो प्लेलिस्ट में जाओ वहां पर इसका वीडियो मिल जाएगा, वहां देखें और अच्छे समझ में आ जाएगा। बार बार सुनो, आपकी सफलता में चार चांद लगा देंगे। ये प्रश्न है जो मैं बता रहा हूं। कोपेन ने वन का किया, टिवार्थी ने वनस्पति और तापमान दोनों के आधार पर किया, वर्षा और तापमान के आधार पर। थॉनवेट ने उसमें वाष्पीकरण और जोड़ दिया था।
वनस्पति, ये देखो आ गया, वनस्पति, तापमान, वाष्पीकरण के आधार पर राजस्थान की जलवायु वर्गीकरण किसके द्वारा की गई? तो थॉर्नवेट के द्वारा की गई। समझ गए? थॉर्नवेट के अनुसार जयपुर, अजमेर और दौसा में किस प्रकार की जलवायु है? जयपुर, अजमेर और दौसा में किस प्रकार की जलवायु है? तो जयपुर, अजमेर और दौसा में डीएडब्ल्यू प्रकार की जलवायु है। यानी जो थॉर्नवेट का जलवायु वर्गीकरण थोड़ा अलग टाइप का है। तो राजस्थान के अधिकांश भाग में थॉर्नवेट के अनुसार डीएडब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है। ये जितने भी जलवायु वर्गीकरण दे रखे हैं चारों, ये थॉर्नवेट के ही हैं। थॉर्नवेट के अनुसार डूंगरपुर, बांसवाड़ा, झालावाड़ में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो ये जलवायु होगी सी ए डब्ल्यू। यानी कॉपेन के अनुसार इन्हीं क्षेत्रों में डूंगरपुर, बांसवाड़ा, झालावाड़ में ए डब्ल्यू है। टिवार्थी के अनुसार भी ए डब्ल्यू है। और कॉपेन ने क्या किया है, ए डब्ल्यू फिर आगे सी लग, सी लगा दिया, सी ए डब्ल्यू। टिवार्थी सॉरी थॉर्नवेट के अनुसार जलवायु वर्गीकरण के अनुसार, थॉर्नवेट की जलवायु वर्गीकरण के अनुसार गंगानगर हनुमानगढ़ में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? गंगानगर और हनुमानगढ़ में, गंगानगर और हनुमानगढ़ में डीबीडब्ल्यू प्रकार की जलवायु होगी। कौन सी होगी? डीबीडब्ल्यू प्रकार की जलवायु। फिर बता रहा हूं मैं, इसकी व्याख्या अगर देखनी है तो आप वहां जाओ यूट्यूब पर मेरे चैनल प्लेलिस्ट में है, प्लेलिस्ट में रोज मैं एक एक टॉपिक डाल रहा हूँ। लगभग बारह टोटल टोटल आठ, सात या आठ क्लासें डाल चुका हूँ मैं। पूरा इतिहास, कला, संस्कृति और भूगोल वहां पर पढ़ाऊंगा। थॉर्नवेट के अनुसार बनास नदी तंत्र में, ये देखो ये घुमाया हुआ प्रश्न है, बनास नदी तंत्र में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो आप देखो बनास नदी तंत्र में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। इससे पहले आया था जयपुर दौसा में आया था कि जयपुर दौसा में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो अब जयपुर दौसा में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती थी? कहां गया जयपुर दौसा में किस प्रकार की जलवायु? देखो क्या लिखा है, जयपुर, अजमेर और दौसा में किस प्रकार की जलवायु थी? डीएडब्ल्यू। फिर मैंने बताया डीएडब्ल्यू का एरिया सर्वाधिक है, पूरा मध्य राजस्थान, अरावली, अरावली का पश्चिम भाग, अरावली का पूर्व भाग कवर हो रहा है। तो अब बनास नदी तंत्र में कौन सी होगी? बनास नदी तंत्र दौसा के दक्षिण में है, तो ये डीएडब्ल्यू प्रकार की। टिवार्थी के अनुसार लूनी नदी तंत्र में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? टिवार्थी के अनुसार लूनी नदी तंत्र में, लूनी नदी टिवार्थी, देखो ये जो है ये वर्गीकरण कॉपेन का है, ये वर्गीकरण कॉपेन का। अब टिवार्थी का ये दो प्रकार का वर्गीकरण रहा है। तो ये जो वर्गीकरण है ये जैसलमेर में है, थोड़ा सा बीकानेर में आएगा।
और बाकी पश्चिम के सभी जिलों में बीएसएच है। तो लूणी नदी तंत्र में कैसा है? बीएसएच प्रकार की जलवायु पाई जाती है। राजस्थान को सामान्य रूप से कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है? राजस्थान को सामान्य रूप से कितने जलवायु प्रदेश में बांटा गया है? तो राजस्थान, फिर बता रहा हूं मैं, मैंने जो मेरी जो क्लास है और Garud Prakashan पर जो यूट्यूब चैनल है वहां पर जाओगे तो इसका पूरी डिटेल मिलेगी जलवायु के टॉपिक में। तो राजस्थान को कितने भागों में बांटते हैं? पांच भागों में जलवायु की दृष्टि से। कौन कौन से? उष्णकटिबंधीय शुष्क, उष्णकटिबंधीय अर्ध शुष्क, दो अरावली के पश्चिम में, एक अरावली के ऊपर उष्णकटिबंधीय, उपार्द्र, एक अरावली के पूर्व में आर्द्र, और फिर दक्षिण और दक्षिण पूर्व में अति आर्द्र। कौन सा जलवायु प्रदेश राजस्थान के पश्चिम में है? देखो ये कोई जलवायु प्रदेश नहीं है, ये आर्द्र पूर्व में है, उपार्द्र अरावली में है, तो ये दोनों तो, ये तीनों तो गलत हो ही गए। सही कौन सा हुआ? अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश। समवर्षा रेखा जो पश्चिमी राजस्थान को दो भागों में बांटती है, समवर्षा रेखा जो पश्चिमी राजस्थान को दो भागों में बांटती है, यानी दो जलवायु प्रदेशों में बांटती है, तो वो होगी 20 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा। ये राजस्थान को फिर बता रहा हूं, इसका अगर पूरी डिटेल पढ़नी है तो आप मेरी क्लास देख सकते हो। निम्नलिखित में से कौन सा जिला उष्णकटिबंधीय अर्ध शुष्क जलवायु में नहीं है, यानी अरावली के जस्ट पश्चिम में नहीं है, जो अर्धशुष्क में है। तो अर्धशुष्क का मतलब है अरावली का पश्चिम के ढाल वाले जिले आ जाएंगे, चूरू, झुंझुनू, सीकर, नागौर, जोधपुर का कुछ भाग, पाली, जालोर, बाड़मेर का कुछ हिस्सा। तो ये तो कोई एक भी नहीं है इसमें। देखो झुंझुनू है उसमें बिल्कुल है, ये सीकर भी है, जालोर का नाम भी आया, भीलवाड़ा, भीलवाड़ा नहीं है, भीलवाड़ा उपाद्र में आता, सॉरी आर्द्र में आता है। राजस्थान का कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक आर्द्रता वाला है? सर्वाधिक आर्द्रता वाला है, तो यहाँ कंफ्यूजन हो जाता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आएगा ये प्रश्न। ये दक्षिण पूर्वी हिस्सा है, हाड़ौती वाला क्षेत्र। राजस्थान में उपार्द्र जलवायु प्रदेश को अर्धशुष्क जलवायु प्रदेश से अलग करने वाला समवर्षा रेखा कौन सी है? यानी अरावली का, ये अरावली है, अरावली के पश्चिम में दो समवर्षा रेखा हैं, एक 20 सेंटीमीटर, एक 40 सेंटीमीटर। ये शुष्क है, ये अर्ध शुष्क है और ये उपार्द्र है। तो क्या कहा है? अर्ध शुष्क और उपार्द्र को, तो अर्ध शुष्क और उपार्द्र को 40 सेंटीमीटर समवर्षा विभाजित करती है। इसकी डिटेल देखनी है, मेरी क्लास देखो।
कौन सा जिला अति आर्द्र जलवायु प्रदेश में स्थित है? कौन सा जिला अति आर्द्र में? तो झालावाड़। बाकी सारे ये उपार्द्र में है, ये उपार्द्र में है, ये आर्द्र में है। नेशनल हाईवे 76 के दक्षिण में कोपेन के अनुसार कौन सी जलवायु पाई जाती है? नेशनल हाईवे 76, 76 का मतलब पिंडवाड़ा, पिंडवाड़ा से चित्तौड़ उदयपुर, उदयपुर से चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ से भीलवाड़ा का दक्षिण का भाग, फिर कोटा, अब बूंदी, बूंदी से कोटा, कोटा से बारां, और इसके दक्षिण में कोपेन के अनुसार तो ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाएगी। कोपेन के अनुसार वर्गीकृत जलवायु में कौन सा गलत है? यानी ये जो चार वर्गीकरण दे रखे हैं इसमें से कोपेन का है एक और वो गलत है। तो सी डब्ल्यू जी टोंक सही है, ए डब्ल्यू बांसवाड़ा सही है, B W S W Jaisalmer सही है, बी एस एस डब्ल्यू ये गलत है। <coughs> बी एस एस डब्ल्यू नहीं है, बी एस एस डब्ल्यू नहीं है कोपेन के अनुसार। कोपेन के अनुसार है बी एस एस डब्ल्यू, लेकिन जयपुर बी एस एस डब्ल्यू में <coughs> नहीं आता है। जयपुर है वो बी एस एस डब्ल्यू में नहीं आता है। कोपेन के अनुसार कौन सा जिला बी एस एस डब्ल्यू प्रकार की जलवायु में स्थित नहीं है? यानी कौन सा है जो बी एस एस डब्ल्यू में नहीं है कोपेन के अनुसार? तो कोपेन के अनुसार ये नहीं है गंगानगर। गंगानगर किसमें है? गंगानगर बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में है। वैसे देखा जाएगा झुंझुनू पूरा का पूरा बी एस एस डब्ल्यू में है, ऐसे भी उत्तर आ जाता है। नागौर है पूरा बी एस एस डब्ल्यू में है, जालोर पूरा बी एस एस डब्ल्यू में, और गंगानगर का कुछ भाग है वो आ, कुछ भाग के अधिकांश भाग है वो B W B S H B W H W में। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बनास के मैदान में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? कोपेन, देखो टिवार्थी के अनुसार तो सी डब्ल्यू जी था, टिवार्थी के अनुसार सी डब्ल्यू जी था, और कोपेन के अनुसार सॉरी हाँ टिवार्थी के अनुसार था, था सी ए डब्ल्यू, ये टिवार्थी के अनुसार है, और कोपेन के अनुसार सी डब्ल्यू जी सही है। ये प्रश्न आएगा, इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा गलत सुमेलित है? बी एस एस डब्ल्यू और शुष्क, ठीक है, बी डब्ल्यू एस डब्ल्यू शुष्क, ए डब्ल्यू उपाद्र, सी डब्ल्यू जी उष्णकटिबंधीय आर्द्र, ये गलत है। ये जो ए डब्ल्यू है वो अति आर्द्र में आता है, ए डब्ल्यू है वो अति आर्द्र जलवायु है। टिवार्थी के अनुसार जैसलमेर में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? टिवार्थी के अनुसार देखो जैसलमेर में कोपेन के अनुसार B W B W H W है, तो यहां से ये हटाओगे तो कोपेन का टिवार्थी का बन जाएगा, तो ये हो गया पहला उत्तर हो गया।
पहला हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा वर्गीकरण टिवार्थी का नहीं है? देखो, ये जो वर्गीकरण है ये टिवार्थी और कोपेन दोनों का है, ये केवल टिवार्थी का है, ये केवल टिवार्थी का है, ये कोपेन का है। थॉर्नवेट के अनुसार उत्तरी राजस्थान में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? थॉर्नवेट के अनुसार उत्तरी राजस्थान में डीबीडब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है। थॉर्नवेट के अनुसार डीबीडब्ल्यू प्रकार की जलवायु थॉर्नवेट के अनुसार बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से जलवायु और क्षेत्र के संबंध में कौन सा गलत सुमेलित है? बीएसएसडब्ल्यू सही सुमेलित है, ये बीएसएसडब्ल्यू सही है। सीडब्ल्यूजी बनास में सही है, एडब्ल्यू हाड़ौती में सही है, डीबीडब्ल्यू गलत है। डीबीडब्ल्यू कहां पर है? उत्तरी राजस्थान, गंगानगर, हनुमानगढ़, थोड़ा सा झुंझुनू का हिस्सा आ जाएगा, थोड़ा सा सीकर का हिस्सा आ जाएगा, थोड़ा चूरू का हिस्सा आ जाएगा। जून माह में राजस्थान में कौन सा क्षेत्र न्यूनतम वायुदाब वाला हिस्सा होता है? वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। जिस दिन पूछा उस दिन अधिकांश बच्चे इसको गलत करेंगे, यानी न्यूनतम वायुदाब वाला जैसलमेर होगा, न्यूनतम वायुदाब वाला जैसलमेर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा समूह गलत है? गोडवाड़ अर्धशुष्क में है, पाली के आसपास वाला भाग बिल्कुल सही है। उत्तरी पूर्वी मैदान आर्द्र में है, माही का मैदान अति आर्द्र में है। आंतरिक अपवाह का क्षेत्र ये गलत है, आंतरिक अपवाह का क्षेत्र अर्धशुष्क में आएगा, यानी शेखावाटी वाला क्षेत्र, <clears throat> Luni नदी के आसपास वाला क्षेत्र, लूनी नदी के उत्तर वाला हिस्सा, शेखावाटी वाला क्षेत्र। दक्षिणी पश्चिमी मानसून के द्वारा होने वाली वर्षा के संबंध में कौन सा समवर्षा रेखा, कौन सी समवर्षा रेखा राजस्थान में स्थित है? तो राजस्थान की जो समवर्षा रेखा कितनी है? पचास सेंटीमीटर है, पचास सेंटीमीटर है राजस्थान की जो समवर्षा रेखा जो अरावली के ऊपर स्थित है। राजस्थान के किस जिले में दस सेंटीमीटर समवर्षा रेखा स्थित है? तो दस सेंटीमीटर समवर्षा रेखा केवल एक में ही हो सकती है और वो है जैसलमेर में। कहां पर है? जैसलमेर में स्थित है। कहां स्थित है? जैसलमेर में। तो ये ऐसे प्रश्न और अगर आपको Test Series में देखने हैं इसी प्रकार के, तो आप मेरे ऑनलाइन जो Test Series है वहां जाके ज्वाइन कर सकते हो। वहां पर आपको बिल्कुल एक्यूरेसी मिलेगी। आपको जैसे ही ज्वाइन किया, जैसे ही आपने पेपर अटेंड किया, उसका नेगेटिव कितना है, पॉजिटिव कितना है, आपकी एक्यूरेसी कितनी है, कितनी गलतियां की है, पूरा मूल्यांकन करके पूरा विश्लेषण करने के बाद उसका आपको आंसर मिल जाते हैं।